हाई लव यू यू अवलकम ऑन माई चैनल लर्ण बियॉंड बिसिकली आज हम SSC PCS रेलवे के हैं जो हमारी कड़ी जनरल स्टडी की चल रही है उस पे हैं फर्स्ट पार्ट ऑव बुक्स जो इंपरेंट बुक्स अन 57 इन उटिर वर उसकी बात हमने अल्रडी कर लिया है आज बिसिकली वी यारेज अरॉन दा ओफ इंप्रकर सब्सक्राइब करें तो जब हम पोस्ट मॉडिया में चलेंगे तो वहां पर एक वन्स की बात हम करेंगे उस वन्स का नाम कुसान डायनिस्टी नाम पते हैं तो कनिस्क के कोट में चरक रहते थे और यह चरक की बुक चीजों पे अपनी बुक लिखा करते थे तो उसी चरक ने जो एक बुक लिखी है वो चरक समीता के नाम से जानी जाती है आपके लिए इंपोरेंट है कि चरक की बुक चरक संगिता आयुरुवेद मेडिसीन पर लिखी हुई बुक कनिस के दर्वार में चरक रहने वाला वो आप कह सकते हैं कि फिजीसियन है चलते हैं नेक्स देखते हैं कौन सा ओथर है और कौन से बुक है नेम इस वान भट देखी ये जो वान भट है ये पुस्स भूती एक बंस है जब मिडावल हिस्ट्री के करी में हम आएंगे तो पुस्स भूती बंस और हर्स वर्धन की हम बात करेंगे तो हर्स वर्धन हर्स वर्धन जो फाउंडर है आपके पुस्स भूती डाइनिस्ट्री की तो उनकी जो बायोग्राफी है वो हर्ष चरित है है तो हर्ष चरित किस ने लिखा तो बानभट ने लिखा हर्ष चरित और हर्ष वर्धर कौन है तो पुस्ट बोती वंस के क्या है तो फाउंडर है बानभट ने ना सिर्फ हर्ष चरित लिखा है बरकि एक और भी बुक लिखी है that is कादंबरी तो बोथ बुक इदर कादंबरी और हर्षचरित जिसने लिखा है वो बानभट है यहाँ पर मैं थोड़ी सी बात यहाँ पर लिखा है क्या लिखा है? He was the Astr Kavi in the court of हर्षवर्धन हर्षवर्धन पुस्वूती वंस के क्या है तो founder है चलें next देखते हैं इस बानभट के हर्षचरित और कादंबरी के बाद जो third हमारी बुक है that is जैदेव जैदेव की गीत गोविंद बहुत famous बुक है यह जैदेव गीत गोविंदम क्या लिखा है आखिर इस गोविंदम में तो क्रिष्ण और उनकी गोविंदम के बारे में लिखा है बिर्णदावन की पुरी बाते इसमें सेर की गई है तो यह वो जैदेव हैं जिन्होंने बुक लिखा गीत गोविंद वो बुक है और इस गीत गोविंद में गोविंद तो ऐसे भी आप क्रिस्टन जी के नाम को आप जानते हैं गोविंदा है नहीं तो गीत मतलब जो उनकी गोपिया है वहाँ से गीत और गोविंदा से क्रिस्टन तो ये इंपोर्टेंट आपके लिए बुक है और उसके ऑथर है नेक्स चलें असगोस देखिए असगोस का नाम हमने आपको बॉध काउंसिल जब बॉध डैनिस्टी प्रहाया था तो वहाँ भी इस असगोस के बारे में आपको जानकारी दी थी बुध के बारे में ही लिखेंगे बुध की चरित्र के बारे में लिखा है तो यहाँ पर जाने फिलोसफर हैं बुधिस्ट हैं ड्रामिस्ट हैं पोईट हैं यह सब आपके असगोस हैं और उस बुख का नाम बुध चरितम है नेक्स चलें देखें क्या लिखा है आपके लिए तो देट इस बिसाखदता बहुत इंपॉर्टन्ट इप बुख है और इतनी बार S.S.C. के एक्जामरेसन या PCS के एक्जामरेसन ने पूछा हुआ है कि मैं जितना भी इस बुख का इंपॉर्टनेंस आपके साथ बोलूँ वो संभवता बहुत कम होगा तो मेरे बोलने से ही आपको लग रहा है कि ये बुख और इस बुख के राइटर दोनों इंपॉर्टन्ट है आपके एक्जामरेसन के लिए बिसिकली ये बुख एक ड्रामा है और ड्रामा लिखने वाला कौंत भिसाख रिता और उस बुख का नाम मुद्रा राक्षस पलस देवी चंदगुप्तम तो जेवी चंदगुप्तम 50% में आपको विटेश देता हूं और मुद्रा राक्षस 200% आपको विटेश के साथ बता रहा हूं मुद्रा राक्षस बहुत important book है और यही वो book है जिसमें मौरियावंस के संस्थापक चंदगुप मौरियावंस का establishment 323 BC में किया था में चंदगुप मौरि को एक सुद्र बताया था clear? बहुत important book है इतनी बार मैंने बोला है कि आप इसी से समझ जाए कि किसी भी condition में बिसाख दता और उसके book मुद्रा राक्षस को नहीं भूलना है जब आप ये याद कर लें फिर आप याद करें कि जिसने मुद्रा राक्षस लिखा उन्होंने ही डेवी चंदगुपतम भी लिखा है और मुद्रा राक्षस सूफी पोएट थे बेसिकली और ये बावर के समकालीन थे बावर जो आपके मुगल डैनिस्ट्री का founder था तो बावर के समकालीन है मलिक मुहमद जाएसी इनके दो बुक बहुत important है पदमावती जो रानी पदमावती पैधारित बाते हैं उन्होंने लिखी है प्लस आखडी कलम ये भी important बुक है जिनको मलिक मुहमद जाएसी नहीं लिखा है clear तो सूफी पोएट है इन बातों को आप ध्यान रखेंगे वात्सयान एक मात्र ऐसे बुक जो पुराने जवाने में आप अगर कहलें कि human sexuality के उपर लिखी हुई है that is कामसुत्रा है नहीं तो ये बहुत पुरानी बुक है बहुत फेमस बुक है बहुत बार एक्जाम से में repeated question है कि human sexuality पर लिखा हुआ कौन सा बुक है that is कामसुत्रा और लिखने वाला वात्सयान clear next फटाफट हम बढ़ेंगे so that आप division भी आसानी से कर सकते है सुद्रक तो सुद्रक बिसिकली एक king है जिन्होंने तीन बुक लिखा है एक लिखा है मिर्क्ष कटिकम फिल लिखा है वीना वस्तबदत्ता फिल लिखा है पद्म पड़ी बढ़ता ये तीन बुक है जिनको सुद्रक ने लिखा है सुद्रक एक king थे और इनकी तीनों बुक आपके लिए important है खासकर मिर्क्ष कटिकम clear next चलें देखें important books one by one करके हम खतम कर रहे है चंदरबरदाई चंदरबरदाई ने पित्वीराज चोहान के उपर जो बुक लिखा है that is पित्वीराज रासो तो चंदरबरदाई important writer लिखा जाने वाला बुक पित्वीराज रासो और जिस king पे आधारित ये बुक है वो है पित्वीराज चोहान और राजपूताना राजा थे ये बहुत important ये बुक है basically medieval history में जो हम चलेंगे राजपूत वन्स के बारें पढ़ेंगे तो वहाँ पे एक official revision हम इन चीजों का करेंगे फिर्दौसी की साह नामा important book फिर्दौसी को आप याद रखें फिर्दौसी की बुक को याद रखें साह नामा Persian poet थे और इन्होंने जो बुक लिखा basically उससे हम book of kings कहते है तो important है फिर्दौसी बुक को नाम साह नामा next हम आएंगे तो अब्बूल फजल अब्बूल फजल क्या है तो अब्बूल फजल और फैजी जैसे अभी तक भारती इतिहास में सिर्थ दो ही ऐसे kingdom king हुए राजा हुए जिनके दरवार नौ बड़े दरवारियों से सस्ता था जिसको हम कहते थे nine gens हना नौरतन हम उसे कहते थे एक तो वो ancient history के क्या थे तो ancient history में चंदगुप्त दूतिये जिसे हमने विक्रमादित कहा उनके दरवार में नौरतन रहते थे और एक मुगल डैनिस्टी के अकबर उनके दरवार में भी नौ बड़े बड़े बिद्वान रहते थे उसी बिद्वाने में से एक बिद्वान आपके जिसे आपने बिड़वल का नाम सुना तो बिड़वल भी आपके अकबर के दरवार के क्या थे तो एक नौरतन में से एक थे सिमिलरली अकबर के दरवार के नौरतनों में से एक अबुल फजल भी था जिन्होंने जो बुक लिखा वो अकबर नामा है तो अकबर नामा अकबर ने नहीं लिखा है किलियर अकबर नामा अकबर के दरवार में νौर तनों में से एक अब mins फजल ने लिखा है है ना तो आपको मैंने बता दिया कि अकबर मुगल डैंस्टी से है जिसकी बात हम मिडाइंवल हिस्ट्री में करेंगे बट अभी important अकबर नामा, अकबर ने नहीं लिखा, ये अबुल फजल ने लिखा है, नेक्स चलते हैं, अपने important करी में कौन सा, तो हर्स वर्धन, हर्स वर्धन की, हर्स वर्धन बेसिकलिए king ही है, जिसके बारे मैंने आप बताया, कि हर्स चरित्र लिखा हुआ, हर्स चरित् रत्नावली, प्रिये दर्सिका, और नागन्दा, तो ये तीनों बुक, आपके पुस्ष भूती बंस, मिदावर हिस्ट्री में वो बंस है, उसके फाउंडर हर्स वर्धन है, ने ये बुक लिखी है, नेक्स चलें, बावर, तो बावर तो आपके बावर ही हैं, मुगल बंस के संस्थापक यही हैं, इन्होंने जो बुक लिखा, उस बुक का नाम है, बावर नामा, है ना, तो ये सारी बुक मैंने आपको बताई है, बुक के सिलसेलवार तरीके से हम चब चल रहे थे, तो ये सारी बुक हमने आपके साथ सेर की है, आप जरूर ओन वाई वन करके एक दत्ता का important book मुद्राराक चक्स या देवी चंद गुप्तम मलिक मुहम्मध जैसी की पद्मावती या आखरी कि वात्सियान का सेक्ष्ण लोजी की नागनन्दा और बावर का बावर नामा तो एक बार हमने डिवीजन भी आपके साथ किया है I hope कि second book का ये part आपके लिए बहुत important था आप लोगों इसे समझा इसे याद करेंगे और आगे बढ़ते रहेंगे. Next में हम दिखेंगे अपने ancient history की next करी that is Jan dynasty. बने रहे हमारे साथ और देखते रहें important classes. Thank you so much for watching this important lecture. Thank you so much.